Hello everyone, आज के इस वीडियो में स्टूडेंट्स हम जीटी टास्क के बारे में डिस्कशन करेंगे कि जीटी का जो writingtask1 रहता है वो कैसे होता है। ये वीडियो स्पेशली उन स्टूडेंट्स के लिए हेल्पफुल रहेगा जो जीटी करने जा रहे हैं या जो फर्स्ट टाइम IELTS में जीटी मॉड्यूल में अपीयर होने वाले हैं टेस्ट में, उन्हें स्टार्ट करने में ये बेनिफिशियल रहेगा क्योंकि उन्हें नहीं पता है कि जीटी और एकेडमिक में क्या डिफरेंस होता है। ये बाकी स्टूडेंट्स के लिए भी बेनिफिशियल रहेगा ये आइडेंटिफाई करने के लिए कि what is the main difference between the writing module of academics and generaltraining। तो स्टार्ट करते हैं, पहले दोनों मॉड्यूल्स के बीच में डिफरेंस समझते हैं। Academic, academic and generaltraining। Academic वो लोग करते हैं those who want to pursue their higher studies in the abroad. However GT उनके लिए रहता है those who want to acquire the citizenship of another nation. तो एकेडमिक और जीटी का आपको समझ आया कि जिन्होंने हायर स्टडीज़ करने के लिए अब्रॉड जाना है वो एकेडमिक का एग्ज़ाम देते हैं और generaltraining वो देते हैं जो पीआर पर्पज़ के लिए जाते हैं। अगर हम बात करें तो जनरल और एकेडमिक टेस्ट में राइटिंग मॉड्यूल में एक डिफरेंस आता है। टास्क वन में जनरल में आपको एक लेटर लिखना होता है जिसके लिए आपका ड्यूरेशन रहता है ट्वेंटी मिनट्स और यहाँ पे आपकी वर्ड लेंथ रहती है one fifty to one eighty word में आपको एक लेटर लिखना है। जबकि एकेडमिक में जो आपका टास्क वन रहता है वो ग्राफ रहता है, यहाँ पे आपके पास ट्वेंटी मिनट्स होते हैं और ये जो आपने ग्राफ लिखना है वो one fifty to one eighty words में लिखना है, जो हम अपने प्रीवियस वीडियोस में ऑलरेडी गाइस डिस्कस कर चुके हैं। writing task 2 दोनों में ही सेम रहेगा, ऐसे रहेगा जिसकी ड्यूरेशन फोर्टी मिनट रहेगी और जिसकी वर्ड लेंथ कितनी हो सकती है two fifty to two eighty word होती है। बहुत सारे स्टूडेंट्स का क्वेश्चन रहता है कि मैम ये एग्जैक्ट टू फिफ्टी ही होना चाहिए या टू एटी होना चाहिए, अगर मेरा टास्क टू एटी फाइव हो जाएगा तो क्या बैंड डिडक्ट हो जाएंगे ओवर लेंथ होने की वजह से, या मेरे वन फोर्टी नाइन होते हैं अंडर लेंथ होने की वजह से बैंड डिडक्ट होंगे। ऐसा नहीं है, उन्होंने एक आपको क्राइटेरिया दे दिया है कि टू फिफ्टी से टू एटी में तो मोस्टली जो टास्क होता है स्टूडेंट्स वो हमारा इतनी वर्ड लेंथ में कवर हो जाता है। मैक्स आप टू एटी फाइव तक एक्सीड कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करिए कि आप उसे टू नाइन्टी या थ्री हंड्रेड तक ना लेके जाएं और कोशिश करिए एटलीस्ट वन फिफ्टी वर्ड्स तो आप अपने टास्क में लिखें। तो आपको एकेडमिक और जनरल का समझ आ गया है और यहाँ पे दोनों ही टास्क में आपके पास सिक्सटी मिनट रहेंगे, टास्क टू फोर्टी मिनट ये सेम चीज़ रहेगा। टास्क वन में वेरिएशन आएगा लेकिन टाइम ड्यूरेशन ट्वेंटी मिनट ही रहेगा, वर्ड लेंथ सेम रहेगा वन फिफ्टी टू वन एटी, लेकिन जो टास्क नेचर है वो चेंज हो जाएगा। एकेडमिक में आपने एक ग्राफ लिखना है जबकि लेटर में आपके पास generaltraining में आपको एक लेटर लिखना है। तो अभी हम डिस्कस करते हैं various type of letters, types of letter. तो लेटर्स कितने तरह की होती है? तीन तरह की लेटर्स होती हैं, Formal लेटर, Semi Formal और Informal लेटर। तो ये थ्री टाइप्स के जो हमें लेटर लिखनी है, इसको लिखने का भी एक डिफरेंट मेथड है, इसमें कुछ वेरिएशंस आएंगी टाइप के अकॉर्डिंग जो हमने ध्यान में रखनी है। सबसे पहले Formal letter. Formal letter students हम उन्हें लिखते हैं जैसे किसी गवर्नमेंट एजेंसी को लिखने हैं या उस पर्सन को जिससे हम कभी मिले नहीं हैं, जिसे हम कभी पर्सनली जानते नहीं हैं, जिसके साथ हमारे Formal रिलेशंस हैं। तो लेटर लिखने के लिए एक स्ट्रक्चर रहता है। स्ट्रक्चर क्या है? Salutation. Salutation means dear sir से हमने स्टार्ट करना है, कॉमा लगेगा, पंक्चुएशन का हम ध्यान रखेंगे। Then purpose of writing लिखेंगे कि why we are writing this letter. Suppose अगर मुझे कोई कंप्लेन करना है या इन्फॉर्मेशन लेना है तो मैं लिखूंगी I am writing this letter to inquire about. तो पर्पस ऑफ जो राइटिंग रहता है जनरली हम टू टू थ्री लाइन्स में मैक्स थ्री एंड हाफ तक इसको स्ट्रेच कर सकते हैं कि रीज़न जस्टिफाई करते हैं लिखने के लिए कि क्यों हम ये लेटर लिख रहे हैं। Then body paragraph one and body paragraph two. जब भी आप अपनी लेटर का कोई क्वेश्चन देखेंगे उसके नीचे आपको थ्री बुलेट पॉइंट्स मिलेंगे एज अ हिंट जिनके, जिनको आपने यूज़ करना है एक लेटर की स्टोरी ड्राफ्ट करने के लिए। तो वो जो थ्री बुलेट पॉइंट्स हैं आप उसको one and half one and half divide करके बॉडी पैराग्राफ वन एंड टू में लिख सकते हैं। उसके बाद क्लोजिंग लाइन रहता है। क्लोजिंग लाइन कोई फिक्स लाइन नहीं होता है, ये आपके लेटर की डिमांड पर डिपेंड करता है, उसके अकॉर्डिंग ये वेरी करेगा कि जो लेटर है वो डिसअपॉइंटमेंट के लिए है या कोई गुड न्यूज़ देने के लिए है या किसी इंफॉर्मेशन को इंक्वायर करने के लिए या किसी एक्शन की डिमांड के लिए की गई है। तो क्लोजिंग लाइन हमेशा आपके टास्क की डिमांड के अकॉर्डिंग वेरी करेगी। देन अगेन सैल्यूटेशन आएगा। क्लोजिंग लाइन के बाद उसके, क्लोजिंग लाइन के बाद आप योर्स फेथफुली लिखेंगे, देन उसके बाद आप अपना फुल नेम हाईलाइट करेंगे। तो ये है Formal लेटर का स्ट्रक्चर। वर्बली डिस्कस कर लेते हैं Formal लेटर का क्वेश्चन कैसा रहता है। Formal लेटर जैसे मैंने आपको बताया कि हम गवर्नमेंट एजेंसी को लिखते हैं, तो मैं बता देती हूँ कि Formal लेटर का क्वेश्चन किस तरह से आ सकता है। वर्बली डिस्कस करते हैं। Suppose you are unhappy about a plan to make your local airport bigger and increase the number of flights. You live near the airport. Write a letter to your local newspaper. In your letter, explain where you live, describe the problem, give reasons why you do not want this development. तो ये जो क्वेश्चन है ना कि you are unhappy about the plan to make your local airport bigger and increase the number of flight. आप अनहैप्पी हैं, आप डिसअपॉइंटेड हैं कि जो लोकल एयरपोर्ट है उसके साइज़ को इंक्रीज़ करने की बात की गई है, उसके एरिया को एक्सपैंड करने की बात की गई है और वहाँ पे कुछ नंबर ऑफ फ्लाइट्स हैं उनको भी इंक्रीज़ करने की बात की गई है। आपकी जो रेजिडेंशियल है, है ना, जो रेजिडेंशियल लोकेलिटी हम कह सकते हैं वो किसके नज़दीक है, नियर द एयरपोर्ट है। राइट अ लेटर, आपने किसको लेटर लिखना है, लोकल न्यूज़पेपर को लिखना है, तो ऑब्वियसली एडिटर को लिखेंगे वहाँ के जो एडिट करते हैं, जो आर्टिकल पब्लिशिंग का काम करते हैं, कि आप उन्हें अपील कर रहे हैं कि वो पब्लिश कर दें और आप बताना चाहते हैं कि आप क्यों इस चीज़ से डिसअपॉइंटेड हैं। की क्वेश्चंस क्या हैं, एक्सप्लेन वेयर यू लिव, आप कहाँ पे रहते हैं, डिस्क्राइब द प्रॉब्लम, क्या इश्यूज होंगे, तो आपने इश्यूज हाईलाइट करनी है कि noise pollution, air pollution we can say, है ना, और क्राउडेड हो जाएगा, कंजेशन हो जाएगा, बिजी हो जाएंगे तो पीस नहीं रहेगा वहाँ पे। आप इस, इस तरह के प्रॉब्लम्स को हाईलाइट कर सकते हैं।
Give reasons why you do not want this development. आपने रीजन जस्टिफाई करने हैं कि क्यों नहीं चाहते हैं, यहाँ के जो रेजिडेंशियल एरिया के जो लोग हैं, है ना, उन्हें कुछ डिफ़िकल्टीज होंगी, कम्यूटिंग डिफ़िकल्टीज होंगी, है ना, पीसफुल इन्वायरमेंट नहीं मिल पाएगा, या अदर टाइप ऑफ इश्यूज़ को हाईलाइट कर सकते हैं। तो ये जो लेटर मैंने आपको वर्बली डिस्कस करके बताया, ये किस कैटेगरी के अंडर आता है, Formal लेटर के अंडर आता है। तो ये हमने एक लोकल न्यूज़पेपर को लिखना है जिसे हम पर्सनली नहीं जानते हैं, तो ये हमारा जो लेटर का क्वेश्चन रहेगा ये Formal लेटर रहेगा। आई होप आपको स्ट्रक्चर भी समझ आ गया और जो मैंने आपको वर्बल एग्जाम्पल दिया है उसके अकॉर्डिंग आपको समझ आ गया कि Formal लेटर किस तरह का होता है। नेक्स्ट सेकेंड टाइप जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है semi formal letter. Semi formal letter, semi formal letter हम किसी शॉपकीपर को लिख सकते हैं, किसी रेस्टोरेंट के मैनेजर को लिख सकते हैं, या उससे पर्सन को लिख सकते हैं जिसे हम जानते हैं या जानते नहीं हैं। जैसे अभी मान लीजिए मैं लैंडलॉर्ड की बात करूँ, है ना, मैं लैंडलॉर्ड को जानती हूँ लेकिन लैंडलॉर्ड के साथ मेरे पर्सनल रिलेशंस नहीं हैं, मैं उनको कैसे ग्रीट करूँगी, डियर मिस्टर शर्मा। तो Semi Formal में हम पर्सन का लास्ट नेम ले सकते हैं, डियर मिस्टर शर्मा करके बात कर सकते हैं या फिर डियर सर करके भी बात कर सकते हैं। जबकि Formal लेटर के स्ट्रक्चर में आप हमेशा डियर सर करके बात करेंगे, आप उस पर्सन का नेम नहीं लेंगे क्योंकि आप उसे जानते नहीं हैं। यहाँ पे Semi Formal में प्रोबेबिलिटी है कि आप उस पर्सन को जानते हुए हैं या आप उस पर्सन को नहीं जानते। जैसे रेस्टोरेंट के मैनेजर को हो सकता है मैं नहीं जानती हूँ, शॉपकीपर है जिससे मैंने कोई पर्टिकुलर जो है प्रोडक्ट बाय किया है, मैं उसे नहीं जानती हूँ, मैं उसे किसी प्रोडक्ट के रिगार्डिंग कंप्लेंट करने जा रही हूँ, तो ये इस तरह की जो लेटर्स आएंगी ना वो Semi Formal के अंडर कंसिडर की जाती हैं। तो यहाँ पे dear sir, dear mister Sharma हो सकता है। देन पर्पस ऑफ राइटिंग आ सकता है कि क्या रीज़न है why you are writing this letter. Then जो बुलेट क्वेश्चंस हमारे पास आएंगे हम उनसे थ्री बुलेट क्वेश्चंस होंगे, वन एंड हाफ को बॉडी पैराग्राफ वन में कवर करेंगे एंड रिमेनिंग को वो बॉडी पैराग्राफ टू में। अगेन क्लोजिंग लाइन जैसे हमने डिस्कस किया है वो वेरी करेगा, तो जो रहेगा योर सिंसियरली आएगा। अगर हम इन्हें क्लोजली ऑब्जर्व करते हैं, डिफरेंस क्या है Formal और Semi Formal में कि यहाँ डियर सर ही लिखना है, यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है dear sir and dear mister Sharma, है ना, ये आप डिसाइड करेंगे कि लेटर किस तरह का है उसके अकॉर्डिंग आप इस चीज़ को यूज़ करेंगे। कई बार ये Semi Formal के नीचे आपको नोट भी मिलता है कि no need to address, begin your letter with dear sir, तो उस केस में आप सिर्फ डियर सर से करेंगे या फिर आप वहाँ पे लास्ट नेम हाईलाइट नहीं करेंगे। Purpose of writing, body paragraph one, body paragraph two, ये सब कॉमन है। क्लोजिंग लाइन टास्क के अकॉर्डिंग वेरी करेंगी। योर्स फेथफुली की जगह पे योर्स सिंसियरली आ जाएगा। तो ये इस चीज़ का हमने ध्यान रखना है। अभी मैं आपको एक Semi Formal का भी क्वेश्चन रीड करके दिखा देती हूँ। Semi Formal का क्वेश्चन कैसे रहेगा। You are experiencing financial problem, you are experiencing financial problem and want to ask your landlord if you can pay your rent late, है ना। आपको कुछ फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स आ रही हैं और आप अपने लैंडलॉर्ड को रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि क्या आप रेंट जो है वो लेट पे कर सकते हैं।
Write a letter to your landlord. तो आपने अपने लैंडलॉर्ड को एक लेटर लिखना है। अगर वो लैंडलॉर्ड है तो आप उनके टेनेंट है, तो टेनेंट होता है किराएदार, तो यहाँ पे आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि कैसे आप वोकैब यूज़ करेंगे। इन योर लेटर एक्सप्लेन करेंगे why you are writing to him, आप उन्हें क्यों लिख रहे हैं, why you can not pay the rent, कि आप रेंट क्यों पे नहीं कर सकते हैं, when you will pay the rent. तो देखिए यहाँ पे मैंने आपको एक एग्जैक्ट क्वेश्चन भी दिखा दिया है ताकि आपको क्लियर हो जाए, जो मैं वन एंड हाफ बुलेट पॉइंट्स को डिवाइड करने की बात कर रही हूँ आपको समझ आ जाए। पर्पस ऑफ राइटिंग कैसे लिखना है, इसमें बॉडी पैराग्राफ में कैसे कंटेंट डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पे डियर मिस्टर शर्मा ले सकते हैं क्योंकि यहाँ पे हमें नोट नहीं गिवन है कि डू नॉट नीड एड्रेस वाला है ना, तो यहाँ पे एग्जैक्टली हम लिख सकते हैं dear mister Sharma I am writing this letter to request you for paying rent late, है ना। तो ये पर्पस ऑफ राइटिंग हो गया। बॉडी पैराग्राफ वन में कि why you can not pay the rent, आप अपने कुछ फाइनेंशियल क्राइसिस को हाईलाइट कर सकते हैं कि आपका जो जॉब है जहाँ पे आप जॉब करते हैं वो कंपनी अभी लॉस में चली गई है। अपार्ट फ्रॉम दिस जितनी भी आपकी सेविंग्स थी वो आपने सब अपने पेरेंट्स को अपने होम टाउन में भेज दी हैं फॉर डोमेस्टिक एक्सपेंसेस के लिए, और जो अभी आपकी कंपनी है वो आपको पिछले टू मंथ से सैलरी नहीं दी है, सो आपके पास इनफ सेविंग नहीं है कि आप रेंट पे कर सके। कंपनी ने एश्योरेंस दी है कि with in the next week वो क्लियर कर देंगे, तो फिफ्टीन डेज तक आप मुझे एक्सटेंशन देंगे रेंट पे करने के लिए। As per the agreement I know this is not valid but I am requesting you, I hope you will understand the situation. तो कुछ ऐसा करके आप उन्हें कन्विंस करने की बात करेंगे। साथ में आप ये भी लिख सकते हैं kindly write me if this is acceptable to you. तो ये क्या है, क्लोजिंग लाइन हो गया हमारा, है ना। योर सिंसियरली लिख के देन आप अपना नीचे यहाँ पे फुल नेम ही लिखेंगे। तो ये जो लेटर रहेगा ये Semi Formal करेगा। आई विश गाइस आपको समझ आ रहा है कि semi formal and formal letter में क्या डिफरेंस है। मैंने आपको क्वेश्चन भी दिखा दिया। ये क्वेश्चन होता है एग्जैक्ट, आपको एग्जाम में भी इसी तरह का क्वेश्चन आएगा जिसमें ऊपर एक सिचुएशन देंगे, देन उस उस सिचुएशन को कवर करने के लिए नीचे कुछ कीवर्ड्स या बुलेट पॉइंट में कुछ क्वेश्चन देंगे जिनके बेस पे आप अपनी एक लेटर को ड्राफ्ट कर सकते हैं। आप 150 टू 180 वर्ड्स में कंपाइल कर सकते हैं। डिफरेंस आपको समझ आ गया कि Semi Formal लेटर एक शॉपकीपर, एक मैनेजर ऑफ अ रेस्टोरेंट को लिखी जा सकती है, जबकि Formal लेटर हम किसी गवर्नमेंट एजेंसी को ही लिखते हैं जिसे हम पर्सनली जानते नहीं हैं। थर्ड टाइप ऑफ लेटर जो आता है हमारा Informal लेटर आता है। Informal लेटर ऑब्वियसली हम अपने किसी फ्रेंड को, किसी रिलेटिव को लिखेंगे जिसे हम बहुत अच्छे से जानते हैं, है ना, जिसके साथ हमारे बहुत क्लोज रिलेशंस हैं। जैसे किसी फ्रेंड को लिखना है लेटर तो उसका आप फर्स्ट नेम ले सकते हैं यहाँ पे, dear John, dear Mark, dear Tim. Then यहाँ पे ओपनिंग लाइन रहेगा, ये इस जो मैंने लिखा है hope you are doing well, इसे हम ओपनिंग लाइन बोलते हैं। Hope you are hale and hearty, है ना, ये जो चीज़ें हैं कि आशा करता हूँ कि आप ठीक होंगे, ये चीज़ हम किसी गवर्नमेंट एजेंसी में लिखते हुए लेटर में नहीं लिख सकते हैं, ये हम किसी शॉपकीपर को नहीं लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि उनको हम पर्सनली नहीं जानते, उनके साथ हमारा वो एक वार्म कनेक्शन नहीं है। तो हमने जब भी Formal और Semi Formal लेटर लिखना है तो इस बात का ध्यान रखेंगे कि हम इस तरह की कोई भी ओपनिंग लाइन को वहाँ पे ऐड नहीं करेंगे, ये सिर्फ हम Informal लेटर लिखते टाइम ही लिखेंगे। Then body paragraph one and body paragraph two, जैसे मैंने आपको Semi Formal का एक क्वेश्चन दिखाया था ना कि बुलेट पॉइंट्स को हमने डिवाइड करना है वन एंड हाफ में, तो वैसे ही हम यहाँ पे भी बुलेट पॉइंट्स को one and half one and half में डिवाइड करके लिखेंगे।
क्लोजिंग लाइन लिखने के बाद हम एक सब क्लोजिंग लाइन लिख सकते हैं, give my regards to your wife and son, है ना, इसमें ये एक्सेप्टेबल है। देन बेस्ट रिगार्ड्स करके आपने भी अपना फर्स्ट नेम ही लिखना है, आपने अपना फुल नेम यहाँ पे हाईलाइट नहीं करना है। अब Informal लेटर का क्वेश्चन कैसे आ सकता है, मैं आपको उसका भी एक वर्बल एग्जांपल दे देती हूँ। For example, you borrowed something from your friend, later it got damage, write a letter to your friend. In your letter you should apologize for it, tell how it got damaged, say how you are going to fix the issue. आपने कोई चीज़ जो है बोरो की है अपने फ्रेंड से और लेटर वो क्या हो गया है, डैमेज हो गया है, आपने अपने फ्रेंड को लेटर लिखना है। उस लेटर में आप उन्हें अपोलोजाइज करेंगे कि, अ, tell how it got damage, कि वो कैसे डैमेज हुआ है, कोई आपसे फ्लावर वास टूट गया है या आपने उनसे कोई बुक ली है मिस्टेकली उसके ऊपर पानी गिर गया है या वो बुक लॉस्ट हो गई है, या आपने उससे लैपटॉप बोरो किया था प्रेजेंटेशन कंप्लीट करने के लिए, वो प्रेजेंटेशन, अ, गलती से आपसे गिर गया है जिसकी वजह से उसका स्क्रीन इशू आ गया है। तो कुछ भी आप ऐसा बोल सकते हैं कि कोई चीज़ आपने बोरो की है। तो लैपटॉप वाला आई थिंक बेस्ट एग्जांपल जाएगा कि लैपटॉप बोरो किया था ऑफिशियल प्रेजेंटेशन के लिए या फिर फॉर द एकेडमिक टास्क, जिसकी वजह से उसमें वो गिरने की वजह से उस पर पानी या पार्कट या उसमें स्पार्क हो गया है, है ना, कुछ भी आप ऐसा लिख सकते हैं। तो आप उसे कैसे फिक्स करेंगे कि मैंने लोकल टेक्नीशियन से बात की है, वो इस प्रॉब्लम को फिक्स कर देगा, या मैं इसके कुछ पार्ट्स को रिप्लेस कर दूँगा, या इंस्टेड ऑफ दिस है ना कि आप उसे कंपनसेट कर देंगे, उसे मनी पे कर देंगे उसके लॉस के लिए। तो यहाँ पे आपने उसको ऐसे लिखना है। देन आप उसे ये, अ, फिर उसके बाद आपका क्या रहेगा, बेस्ट रिगार्ड्स करके आप नीचे अपना नेम लिखेंगे। तो Informal लेटर रहेगा। तो हमने 3 टाइप्स ऑफ लेटर डिस्कस किया है। ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत हेल्पफुल है जो फर्स्ट टाइम generaltraining के लिए प्रिपरेशन करने जा रहे हैं, और ये उनके लिए भी बेनिफिशियल रहेगा जिन्हें अभी तक एकेडमिक और जीटी के बीच में डिफरेंस नहीं पता है, क्योंकि एकेडमिक, अ, के जितने भी टास्क 1 है ग्राफ हम डिस्कस कर चुके हैं almost in the previous videos, और यहाँ पे आज हमने generaltraining के टास्क 1 के तीनों टाइप की लेटर्स को डिस्कस कर लिया है। अभी जो लेटर्स हैं, है ना, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो क्लोजिंग लाइंस हैं, जो ओपनिंग लाइंस हैं, है ना, ये जो पर्पस ऑफ राइटिंग है, बहुत सारे क्वेश्चन, अ, आते हैं स्टूडेंट्स के कि मैम पर्पस ऑफ राइटिंग कैसे स्टार्ट करें। पर्पस ऑफ राइटिंग भी जो है ये स्टार्ट करने का एक, अ, डिफरेंट मेथड है। क्यों? क्योंकि ये लेटर की डिमांड के ऊपर वेरी करेगा। किसी में आपको इंफॉर्मेशन के लिए रिक्वेस्ट करना है कि आपको इंफॉर्मेशन चाहिए, किसी में आपको अपना अनॉयंस एक्सप्रेस करना है, किसी में कंप्लेंट लेटर लिखना है, किसी में आपको, अ, किसी को कोई मैसेज, अ, इन्फॉर्म करना है जो बहुत डिलाइटफुल मैसेज है आपके लिए, है ना। तो ये जो वेरी करेंगे, तो मैंने कुछ एग्जांपल्स लिए हैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट लाइंस, ये आप as per the demand of the question use करेंगे। जैसे I am writing to inform you that, जैसे किसी Formal में बताना है या Semi Formal में बताना है, ठीक है। I am writing to inquire about, ये जब आपको किसी से इंफॉर्मेशन लेना है उस टाइम पे आप ये ले सकते हैं। I am writing to complain you about, suppose आप किसी प्रोडक्ट के रिगार्डिंग शॉपकीपर को कंप्लेन कर रहे हैं Semi Formal में, है ना, तो आप ये बोल सकते हैं। I am writing to express my concern about, आपने किसी को कोई कंसर्न एक्सप्रेस करना है, ठीक है। I am writing to express my annoyance, कि आपने डिससेटिस्फेक्शन शो करना है कि आप किसी रेस्टोरेंट में गए थे, सर्विसेज से यू वर नॉट हैप्पी, है ना, तो आप यहाँ पे ये बोल सकते हैं। आपने अपने फ्रेंड को कोई गुड न्यूज़ देना, I was happy to learn about, या आपको उनसे कोई गुड न्यूज़ मिली है, आपने उसके लिए लिखना है कि I was happy to learn about that you are visiting my home town soon, है ना, या that you have become father last week. तो आप ऐसे करके कुछ भी मतलब कोई गुड न्यूज़ दे रहे हैं या गुड न्यूज़ ले रहे हैं, तो आप इस तरह के इंपॉर्टेंट लाइंस जो हैं पर्पस ऑफ राइटिंग को स्टार्ट करने के लिए ये आपके लिए हेल्पफुल रहेंगी। क्लोजिंग लाइंस भी जो हैं वो टास्क के डिमांड के ऊपर डिपेंड करती हैं, तो यहाँ पे मैंने कुछ क्लोजिंग लाइंस भी ली हैं। I hope you will act upon my advice, किसी को आपने एडवाइस दी और आप होप uh, करते हैं कि वो आपकी एडवाइस के ऊपर एक्शन लें, है ना। I hope you will definitely help me in this matter, आपने किसी से हेल्प uh, के लिए रिक्वेस्ट किया है, किसी प्रोडक्ट uh, आपका कोई लॉस चीज़ है जो खो गया है, कोई लॉस थिंग के लिए आपने किसी लॉस्ट बैगेज डिपार्टमेंट अथॉरिटी को रिक्वेस्ट किया है कि वो आपके बैग को ढूँढने में हेल्प करे, तो आप कैसे कहोगे I hope you will definitely help me in this matter, I hope you will definitely help me in finding the lost property. तो आप ऐसे करके भी लिख सकते हैं। I hope you will take this matter into your consideration, आपने किसी को कुछ आ, कहा है, जैसे किसी के आ, किसी के नेबर में है ना आ, कोई पेट है जिसकी वजह से आपको न्यूसेंस क्रिएट हो रहा है, आपने उसे कुछ सजेशंस दिए हैं और आप चाहते हैं कि वो इन सजेशंस को इम्प्लीमेंट करें कि अपने पेट को बैकयार्ड में लेके जाएँ या किसी भी अनदर प्लेस पे लेके जाएँ जहाँ से मतलब ये उसकी वजह से जो अदर सोसाइटी में न्यूसेंस हो रहा है वो चीज़ ना हो, तो आप उसे ये कुछ एक्शंस, कुछ प्रिवेंटिव मेजर, कुछ सजेशंस दे सकते हैं और उसके बाद आप उसे ये बोल सकते हैं I hope you will take this matter into your consideration, I hope this will not happen again, है ना। तो कुछ ऐसा आप यहाँ पे एड ऑन कर सकते हैं। तो ये मैंने कुछ एग्जांपल्स लिए हैं, ये ये नहीं है कि ये हर एक उसमें फिट होंगे, ये टास्क की डिमांड के अकॉर्डिंग आपको यूज़ करनी है। आई विश गाइस कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है और आपको बहुत सारे जो डाउट्स थे academic task one and generaltraining task 1 को लेके, लेटर्स को लेके स्पेसिफिकली कि लेटर्स के कितने टाइप्स हैं, उन्हें कैसे लिखते हैं, उनका जो स्ट्रक्चर है वो कैसे ड्राफ्ट करते हैं, किस लेटर को हम Formal कंसीडर करेंगे, किसे Semi Formal कंसीडर करेंगे, ये बहुत सारे डाउट्स आपके आई विश के क्लियर हो गए हों इस वीडियो के थ्रू। नेक्स्ट वीडियो जो हम अपलोड करेंगे उसमें हम ये डेफिनेटली आपको बताएंगे कि एक फुल फ्लेज लेटर कैसे लिखते हैं, उसमें किस तरह का सेंटेंस फॉर्मेशन रखना है, आइडियाज़ को कैसे इलाबोरेट करना है। तो नेक्स्ट हम नेक्स्ट वीडियो में हम एक फुल फ्लेज लेटर को लिख के डिस्कस करेंगे। Till then stay happy and stay healthy. Thank you.